हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? मैं एकदम अच्छा हूँ। एंड आज हम बात करने वाले हैं कि UPSC का डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरा जाता है एंड कोई गलती आपकी ना हो, एकदम एफिशिएंटली accurately आप इस फॉर्म को भर पाएँ। This is the purpose of today's video. चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो शुरुआत में ना फ्रेंड्स आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल्स भरनी होती हैं, ये थोड़ी पर्सनल डिटेल्स होती हैं, आपको ये भरनी होती हैं। तो बेसिकली आपको अपना नेम भरना होता है एंड आपको इंश्योर करना होता है कि जो आपका नेम है वो आपकी टेंथ की मार्कशीट से मैच हो रहा हो एंड जो आपका फादर्स नेम है वो भी एग्जैक्टली आपकी टेंथ की मार्कशीट से मैच हो रहा हो और जो आपकी बाकी के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, आधार कार्ड, पैन नंबर, उसमें जो आपका नेम है, फादर्स नेम है, वो एग्जैक्टली मैच हो रहा होगा। आप इंश्योर करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली मैंने इसमें मिस्टेक करी थी इसलिए मैं आपको बता सकता हूँ, क्योंकि जो मेरी टेंथ की मार्कशीट थी उसमें मेरा मेरे फादर का नाम अलग था और जो मैंने यहाँ पर फादर्स नेम भर रखा था वो थोड़ा डिफरेंट था, तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत हुई थी। बाद में UPSC ने एक्चुअली मेरे से एक एफिडेविट भी मांगा था, तो मुझे थोड़ी सी दिक्कत हुई थी। मैंने एक्स्ट्रा UPSC को एफिडेविट भेजा, मेल किया, थोड़ी थोड़ा एक्चुअली मेरा डिले हो गया था इस वजह से। तो मैं चाहता हूँ आप लोगों का ऐसा ना हो, आपका name, father's name exactly match करना चाहिए जो आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, स्पेशली जो आपकी टेंथ की मार्कशीट है। तो आप ये प्लीज़ इंश्योर कर लेना, ये मेन है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए मैं आपको शुरू में ही बता रहा हूँ। तो आप ये इंश्योर कर लेना। बाकी मदर्स नेम एंड ये सब तो आप भर ही लेंगे, जेंडर एंड कम्युनिटी अपनी जो भी है वो तो आप भर लेंगे। जो ईमेल आईडी है, जो मोस्ट एक्टिव आपका ईमेल आईडी है, प्राइमरी ईमेल आईडी है, वही आप दीजिएगा। इसमें कोई वो नहीं है कि आप सेकेंडरी ईमेल दे दो। आपको रेगुलरली अपनी ईमेल चेक करनी है, रेगुलर कम्युनिकेशन रहेगा आपका UPSC के साथ, तो प्रॉपर वाली ईमेल आप दीजिएगा। Okay, then place of birth है तो आप दे ही देंगे, एंड माइनॉरिटी स्टेटस येस और नो। डेट ऑफ बर्थ में आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाएंगे, जैसे मैंने आपको बोला टेंथ की मार्कशीट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो डेट ऑफ बर्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट होती है, तो जो डॉक्यूमेंट है आप टेंथ की मार्कशीट लगाएंगे यहाँ पर। नेशनैलिटी और सब लिख देंगे। एज रिलैक्सेशन अगर आपकी कुछ है तो आप येस मेंशन करेंगे, मोस्टली तो नो ही होता है। देन हॉबीज़ इंपॉर्टेंट हैं। हॉबीज़ एक्चुअली ये ना आपके इंटरव्यू में काम आती हैं, तो हॉबीज़ आप ना एकदम ऑनेस्टली लिखिएगा, जो आप एक्चुअली में करते हैं आप वही लिखिएगा, एग्जैक्टली वही। आप कुछ एक्स्ट्रा फ्लावरी और एग्जैजरेशन मत करना, क्योंकि UPSC आपको पकड़ लेगा हॉबीज़ पे। तो हॉबीज़ आप वही लिखना जो आप एक्चुअली में करते हो। जैसे मैंने क्या लिख रखा है, ट्रैवलिंग लिख रखा है, क्योंकि आपको पता ही है मैं ट्रैवल बहुत करता हूँ। मैंने इंडिया में बहुत सारी स्टेट्स घूम रखी हैं, मैंने बहुत सारी कंट्रीज़ घूम रखी हैं, तो मेरे पास मटेरियल है UPSC को बताने के लिए। अगर UPSC मेरे से पूछता है ट्रैवलिंग आपने कहाँ कहाँ ट्रैवल किया है, वो सब मैं बता सकता हूँ। एक्चुअली मेरे से क्वेश्चन पूछा भी था तो मैंने पूरा एक्सप्लेन किया था मैं कहाँ कहाँ घूम चुका हूँ ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो क्योंकि मेरी एक्चुअली ये हॉबी है ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है ये। तो जो भी आपकी हॉबी है आप वही लिखिएगा।
फिर मैंने लिखा है I am curious about French language. अब फ्रेंच लैंग्वेज, अब आप लोग ये नहीं लिखोगे ना, आप कुछ और लिखोगे जो आपने किया है। एक्चुअली मुझे फ्रेंच आती है, मैंने फ्रेंच एक्चुअली में सीखी है आलियंस फ्रांसेस से। तो अगर वो बोलते हैं कि आप फ्रेंच में इंट्रोड्यूस करो अपने आप को, मैं कर देता, मुझे फ्रेंच आती है। तो इस वजह से आप वही चीज़, वही कीवर्ड्स यहाँ पर लिखो हॉबीज़ में जिसमें आपको ना इन डेप्थ नॉलेज है, जो आपने खुद किया है, कुछ भी फेक नहीं कर सकते। ओके, अगर कोई हॉबी नहीं है तो मत लिखो, या फिर बस खाली एक ही सेंटेंस लिख के छोड़ दो, मुझे कुकिंग पसंद है, ठीक है। अगर कुकिंग बहुत अच्छी लगती है, आपको सब कुछ पता है कुकिंग के बारे में, तो कुकिंग लिख दो, लेकिन वही चीज़ लिखो जो आपने एक्चुअली में करी है। This is very important, वरना UPSC Interview में आपको ग्रिल कर डालेगा उस पर, फिर दिक्कत होगी अगर आप नहीं बता पाओगे। तो इस वजह से। And I also love to write my travel experiences on my blog. हाँ, मैं ये करता हूँ, मेरा ब्लॉग है, तो अगर वो मेरे से पूछते कि ब्लॉग का आईडी क्या है, कौन सा ब्लॉग है, तो मैं सब कुछ बता देता हूँ उनको। और जहाँ जहाँ मैं गया हूँ मैंने एग्जैक्टली डॉक्यूमेंट करे हैं अपने ट्रैवल एक्सपीरियंसेस अपने ब्लॉग पे, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये मेरी एक्चुअल की हॉबीज़ हैं जो मैंने यहाँ पर लिखी हैं, आप भी अपनी एक्चुअल हॉबीज़ लिखना। This is very important, be authentic about yourself. Then education qualification आप लिख ही दोगे ना, जहाँ से आपने ग्रेजुएट डिग्री करी है वो लिखना है, आपको अपनी मार्कशीट लगानी है, आपको अपनी डिग्री लगानी है। देन अगर आपने मास्टर्स किया है, वैसे मोस्टली तो आपने नहीं किया होगा मास्टर्स, बट अगर आपने किया है तो प्लीज़ मेंशन इट। एमए किया है, एमबीए किया है, एमटेक किया है, जो भी किया है please mention it. And obviously आप अपना मार्क्स यहाँ मेंशन करोगे, परसेंटेज, जीपीए जो भी है, देन अपनी मार्कशीट लगाओगे, और अगर डिग्री नहीं मिली है तो प्रोविजनल डिग्री लगा दोगे, ठीक है, प्रोविजनल तो मिलती ही है, वो आप लगा दोगे। Please take care of this education qualification ढंग से भरना, कोई मिस्टेक मत करना। जो एग्जैक्टली डिग्री पे आपकी डेट लिखी है, जो पास आउट डेट है, जो आपका रिजल्ट नोटिफिकेशन जो है ना, date of notification result, issue of final marksheet, जो डिग्री पे लिखी है ना वही लिखना इसमें। ये जो डेट होती है ये वही लिखना जो आपकी डिग्री पे लिखी रहती है ना, और मार्कशीट पे जो लिखी रहती है उस हिसाब से कोरिलेट करके लिखना, इसमें गलती मत करना। एंड मार्क्स में गलती मत करना, एग्जैजरेशन मत करना, वही लिखना। This is very important. Then obviously अगर आपको कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो ये भरा जाएगा, अगर आपको वर्क एक्स नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ज़रूरी नहीं है आपको वर्क एक्स हो, बट अगर वर्क एक्स है तो प्लीज़ लिख देना वर्क एक्स। ऐसे मत करना कि अगर आपने एक दो साल काम किया है तो छोड़ो मैं नहीं लिखता, मुझे मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है वर्क एक्स। नहीं, अगर आपने किया है तो please mention your work ex, क्योंकि हो सकता है UPSC कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स दे देता हो वर्क एक्स लिखने के, कुछ अगर रेलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस है तो। जैसे मेरा कुछ साल का वर्क एक्सपीरियंस था तो मैंने लिखा है कि हाँ मैंने सैमसंग में जैसे काम किया था वो लिखा है। And clearly nature of duties मैंने लिखी है, इंटरव्यू में मेरे से पूछी गई थी नेचर ऑफ ड्यूटीज़, और यही मैंने एक्सप्लेन किया था इंटरव्यू में मैं क्या काम करता था सैमसंग में। तो एग्जैक्टली मैंने वर्ड टू वर्ड मैं ये करके गया था, अच्छे से रिवाइज करके गया था, मैंने यही बताया था।
देन डॉक्यूमेंट में आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मेंशन करना था। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास नहीं है तो आप अभी अपने एचआर को मेल डालो एंड एचआर डिपार्टमेंट आपको इशू कर देगा आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। अगर आपके पास है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, उसको पीडीएफ में करो और अपलोड कर देना यहाँ पर जब DAF रिलीज़ करेगा UPSC. यहाँ पर एक कॉलम बन के आएगा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए, उसमें अपलोड कर देना। अगर नहीं है तो एक बार अपने एचआर डिपार्टमेंट को मेल लिख दो आप एंड उनसे मंगवा लो अपना experience certificate, it's very important. फिर मैंने क्योंकि दो जॉब किए थे तो सेकेंड जॉब थोड़ा एनजीओ टाइप का था, फील्ड एक्सपीरियंस था, तो मैंने एग्जैक्टली देखो एक्सपीरियंस में ना मैंने मेंशन कर रखा है primary school teacher. Although I was a social worker and I was a community leader, school leader, but मैंने ना एग्जैक्टली अपनी जो कोर एस्पेक्ट था ना अपने जॉब को लेके, मैंने वही मेंशन किया। I have not taken any chances. मैंने एग्जैक्टली लिख दिया I was a primary school teacher. It's better to play safe with UPSC, कुछ भी पूछ सकता है वो, तो एकदम करेक्टली जो आपने एग्जैक्टली किया है वही आपको लिखना होता है। फिर डेट, एक्सपीरियंस डेट कितनी है, फिर आपने किस लेवल पे काम किया था, मैनेजर थे क्या आप, तो मैंने मैनेजर मैनेजर छोड़ो, मैंने फेलो जो मैं था मैंने वही लिख दिया है। ऑल्दो मेरा रोल थोड़ा मैनेजमेंट वाला भी था, सुपरवाइजरी भी था, but I have not played, मतलब मैंने कुछ ऐसा नहीं है कि मैंने कुछ फ्लावरी एग्जैजरेशन कर दिया। मैं फेलो था तो मैंने फेलो ही लिखा है। बाद में मैंने एक्सप्लेन कर दिया था UPSC को फेलो का मतलब क्या होता है, टीच फॉर इंडिया में फेलो क्या करता है, तो वो समझ गए थे कि हाँ it's like a supervisory role, it's like a community leadership role. But मैंने यहाँ पर खाली फेलो लिखा है अपने एंड से, मैंने कुछ भी एग्जैजरेशन नहीं करा। फिर यहाँ पर नेचर ऑफ ड्यूटीज़ में एग्जैक्टली जो मेरी ड्यूटीज़ थी as a teacher, as a social worker, मैंने वो मेंशन कर दी और यही मैंने इंटरव्यू में भी बोली थी, कुछ एग्जैजरेशन नहीं है। डॉक्यूमेंट में अपना सर्टिफिकेट मैंने लगा दिया था, मैंने टीच फॉर इंडिया को बोला था मुझे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दो, उन्होंने दिया था और मैंने वो लगा दिया था यहाँ पर, एकदम क्लियर बात है। उसके बाद बस ये डिक्लेरेशन होता है whether your name is the same in all supporting documents. देखो यहाँ पर भी वो पूछ रहा है कि आपका नेम स्पेशली और फादर्स नेम भी it should be same in all supporting documents, तो ये आपने येस कर दिया एंड यहाँ पे बस आपने अपना सिग्नेचर लगा दिया, अपलोड कर दिया सिग्नेचर एंड दैट्स इट, आपका DAF हो गया। बस यही है, इतना सा ही है, छोटा सा प्रोसेस है एंड DAF आपका हो गया। एंड अगर आपको और कोई रिसोर्सेज चाहिए तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, आपको बुक्स मिल जाएंगी, आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे जो कि आपको पर्सनालिटी टेस्ट में हेल्प करेंगे, अपनी पर्सनालिटी इंप्रूव करने में हेल्प करेंगे। इनफैक्ट मेरा एक टाई अप भी है, मैंने ऑलिव बोर्ड के साथ टाई अप करा है एंड ऑलिव बोर्ड आपको 45% डिस्काउंट दे रहा है अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करेंगे। मेरा कूपन कोड है अंश, ANSH। अगर आप ये वाला कूपन कोड यूज़ करते हैं ऑलिव बोर्ड का, अगर आप इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम लेते हैं तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, टोटल आपको 45% डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड उसमें एक्स UPSC मेंबर्स भी हैं पैनल में, Ex IAS officers, ex IRS officers हैं, तो आपको एग्जैक्ट एक्सपीरियंस मिलेगा UPSC को फेस करने का। इसीलिए एक UPSC मॉक इंटरव्यू एक तरह से है एंड आपकी पर्सनालिटी भी एक तरह से जज होगी इसमें, आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पर स्टैंड करते हैं। तो आप वो भी कर सकते हैं इफ़ यू वांट। वो भी आपको ये सब बताएंगे कि DAF कैसे भरना है एंड कैसे अपनी पर्सनालिटी इंप्रूव करनी है। जो मैं आपको बता रहा हूँ वो थोड़ा और आपको रिफाइंड वे में बताएंगे, क्योंकि एक्चुअली में उनको इंटरेस्ट, आप एक्चुअली में उनको एक्चुअली एक्सपीरियंस है इसका, क्योंकि वो खुद ही ब्यूरोक्रेट्स है ना, तो इस वजह से आपको ज़्यादा अच्छे से गाइड कर पाएंगे। तो आप चाहो तो वो ले सकते हो, या फिर अगर आपको वो नहीं लेना है तो बाकी और भी मेरी लिंक्स पड़ी हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बुक्स हैं तो वो आप देख सकते हैं, बुक्स पढ़ सकते हैं आप, वीडियो लेक्चर्स देख सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्प होगी। एंड इफ़ पॉसिबल आप ऑफलाइन इंटरव्यू देने की कोशिश करें, दिल्ली आके, या हो सकता है आपको दिल्ली आना पड़ जाए, या फिर आप अपनी सिटी में रहें, लेकिन आप ऑफलाइन जो एक्चुअली में उस सेटिंग में होता है ना, जो फोर टू फाइव मेंबर्स होते हैं, जो पूरा मॉक पैनल होता है, अगर आप उसको फेस करेंगे तो बेटर रहेगा। अगर आप दिल्ली नहीं आ सकते हैं या फिर अगर आपकी सिटी में नहीं हो रहा है तो आप ऑनलाइन कर लीजिए। ऑनलाइन बहुत सारी कंपनीज आई थिंक कर ही रही हैं एंड ऑलिव बोर्ड तो कर ही रही है, तो आप ऑलिव बोर्ड का भी देख सकते हैं। आई थिंक एडूटैप है, वो भी कर रही है। तो जो भी कंपनीज आपको पता हैं जो कर रही हैं, आप उनके मॉक इंटरव्यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा उससे ना थोड़ी गाइडेंस मिल जाती है मॉक इंटरव्यू से, एंड एक बार पता चल जाता है कि आप कितने पानी में हैं और आपको कितना और इम्प्रूव करना है, वो आपको बता देते हैं, आपकी पर्सनालिटी को असेस करके बता देंगे वो। तो एक बार आप देख लेना। And all the very best to you. UPSC बस रिलीज़ करने वाला होगा अपने DAF फॉर्म्स, एंड आप DAF भरिए, एंड DAF के वन मंथ या I think one and half months बाद आपको कॉल आ जाएगी इंटरव्यू की। And I have already told you कि EPFO को एक्चुअली AOEOs और APFCs चाहिए ना दिसंबर तक, तो ये प्रोसेस बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। इस साल आपकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी EPFO में। मुझे ऐसा लगता है दिसंबर तक आप लोग हमें ज्वाइन कर लेंगे। So all the very best to you, give your best, एकदम मस्ती से इस पूरे प्रोसेस को आप एंजॉय करो, पढ़ाई करो, and all the very best होगा आपका, डेफिनेटली होगा। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।